साथियों, flatulence या फिर हम कहें कि उदर वायु, पेट में गैस बनना। अब कई बार सोचने में लगता है कि पेट में गैस आता कहाँ से है, तो एक तो मैं आपको बतला दूं कि आप जो भोजन करते हैं या पानी पीते हैं तो उस दौरान थोड़ा थोड़ा करके जो है आप हवा भी घूंट लेते हैं, तो वो जा करके पेट में जमा होता है, वो एक गैस का कारण है। दूसरा गैस का कारण मैं आपको बतला दूं कि जो आपका खाना जो आप पचाते हैं तो उस पचाने के दौरान बहुत सारी बैक्टीरिया होती हैं जो कि आपके खाने को पचाने में मदद करती हैं, और वो जब पचाती हैं खाने को तो उनके द्वारा जो वायु प्रदूषण, वायु जो प्रोड्यूस होता है सॉरी, तो वो वो भी आपके गैस के रूप में होता है। जैसे कि अगर हम बात करें तो आपका हाइड्रोजन है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सारी गैसेस जो हैं बैक्टीरियाज के द्वारा जनरेट होती हैं। उसी के बाद अगर हम देखें कि खाना पचने के दौरान जब डीकम्पोज होना शुरू होता है, खाना पूरा खत्म होना शुरू होता है, वो पच करके स्टूल के रूप में चेंज होना शुरू होता है, तो उस समय भी कुछ गैस निकलती है। जैसे सल्फर आप ले लीजिए, और मेन स्मेल जो है सबसे ज्यादा सल्फर का ही होता है। तो ये सारी गैसेस होने के कारण है। उसके बाद और भी चीजें हो सकती हैं अगर आपको ज्यादा गैस बन रहा है। जैसे ये तो मैंने बतलाया नॉर्मल कि नॉर्मल गैस, क्योंकि हल्का फुल्का गैस सबके पेट में बनता है, लेकिन अगर ज्यादा बन रहा है तो उसके कुछ कारण हो सकते हैं। जैसे कि आपका डेली हैबिट, कि आप किसी तरह का फिजिकल वर्कआउट नहीं करते हैं, बॉडी को एकदम रिलैक्स छोड़े हुए हैं, ऑयली फूड, जंक फूड, ज़्यादा मैदा वगैरह का सामान जो है आप ज़्यादा खाते हैं, पैक्ड फूड्स ज़्यादा खाते हैं, तो उस कंडीशन में भी गैस ज़्यादा बन सकता है। ओवरवेट जो रहते हैं उनके साथ ये प्रॉब्लम हो सकती है। और समय से खाना नहीं खाने वाले जो स्टार्विंग करते हैं उनके साथ ये हो सकती है। खाना खा के तुरंत पानी पी लेने वाले जो होते हैं उनके साथ भी ये प्रॉब्लम हो सकती है कि खाना खाएं और तुरंत भरपेट पानी पी लिए, तो उनके साथ भी ये समस्या हो सकती है। और यही सब प्रॉब्लम्स हैं, यही सब कॉजेज हैं जिनकी वजह से गैस आपके पेट में बनती है। तो आप ये तो समझ गए कि गैस बनती कैसे। अब बात करते हैं साथियों कि इनको हम ठीक कैसे करें। एलोपैथिक मेडिसिन तो बहुत हैं और काम भी अच्छा करती हैं, लेकिन साथ ही साथ उनके साइड इफेक्ट्स भी बहुत हैं और वो एक चिंता का विषय है। तो बगैर साइड इफेक्ट के हम क्या उपयोग करें? तो साथियों, आप अपने डेली लाइफ में तो आप चेंज करके ही, आप किसी भी मेडिसिन का उपयोग आपको नहीं होता अगर आप अपने डेली लाइफ में चेंज करते हैं। जिस जैसे कि कहने का मतलब है आप अपना सही भोजन लें, सही तरह का भोजन लें, आप समय से भोजन लें, वर्कआउट करें, फिजिकल वर्कआउट अपना बढ़ाएं, अपना डेली का जो आपका एक्सरसाइज वगैरह है उसको बढ़ाएं, योगा वगैरह आपको मदद कर सकती है। बहुत तरह के सिर्फ गैस को कम करने के लिए योगा आती है, आप उसके ऊपर भी जानकारी निकाल करके और उसका उसको फॉलो कर सकते हैं। अब जिनको कि ये सब करके भी फायदा नहीं हो रहा है या ये सब करने का वक्त नहीं है, इस सब में इंटरेस्ट नहीं है, तो उनके लिए मैं कुछ दवाएं आपको बतलाऊंगा। ताबड़तोड़ मेडिसिन हैं, पांच छह मेडिसिन की मैं चर्चा करूंगा। होम्योपैथी की सारी मेडिसिन है, किसी में कोई साइड इफेक्ट नहीं और सब अपना बहुत लाजवाब प्रभाव दिखलाती हैं। तो ये ध्यान रखेंगे साथियों कि जो भी सिम्टम्स मैं बतलाऊंगा वो याद रखेंगे कि हर मेडिसिन के टॉप प्रायर सिम्टम्स होंगे सब, कि उन सिम्टम्स के अकॉर्डिंग आप अगर मेडिसिन चयन करते हैं तो आपको फायदा होना ही होना है। मतलब हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन टाइम्स जो है आपको फायदा मिलता ही मिलता है। तो ध्यान से सुनेंगे, पूरा वीडियो को जरूर देखेंगे ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके। पहला या दूसरा दवा सुन करके और ये ना सोच लें कि बस इसमें तो मेरा सिम्टम नहीं, मैं पांच छह मेडिसिन के बारे में चर्चा करूंगा और सब बहुत टॉप की मेडिसिन है। तो साथियों, मेरा नाम है डॉक्टर रवि रोशन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल है होम्योपैथ पर। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक flatulence. तो साथियों, जब हम बात करते हैं पेट के गैस की, तो चाइना ऑफ सिंकोना ऑफिसिनैलिस या चाइना ऑफिसिनैलिस दोनों एक ही बात है। दोनों में से कोई मेडिसिन हो, कोई कंपनी चाइना लिख करके बेचती है, कोई सिंकोना लिख करके बेचती है, तो दोनों एक ही बात है। कहाँ उपयोग होता है चाइना ऑफ? तो ध्यान रखेंगे साथियों कि वैसे लोग जिनको कि बहुत पेट में गैस बनता है, पेट पूरा फूल जाता है गैस, और पूरे पेट में ही ये प्रॉब्लम होती है, और इवन गैस छोड़ने के बावजूद भी जो है उनको आराम नहीं महसूस होता है। कहते हैं कि मैं जो भी खाता पीता हूँ सब गैस में बदल जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए चाइना ऑफिसिनैलिस बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंद करके दिन भर में तीन बार, सुबह दोपहर शाम करके लेते हैं। एक दो खुराक में गैस वगैरह आराम होना शुरू हो जाता है और दस पंद्रह दिन खाने के बाद जो है आप ठीक हो जाते हैं, आपकी सारी सिम्टम्स चली जाती हैं। और बाद में फिर कभी अगर ऐसा महसूस होता हो तो बस एक दो खुराक ही आपको लेना पड़ता है और आप लंबे समय तक, और ध्यान रखें कि थर्टी एम एल की बोतल आती है, आप ले लेते हैं और उसका इस्तेमाल आप दो तीन साल आराम से कर सकते हैं। चालीस पचास रुपए में आपके दो तीन साल की गैस की दवा हो जाती है, दो चार साल आप आराम से यूज कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं साथियों हमारी अगली मेडिसिन कार्बोवेज के तरफ। साथियों, अगर बात हो गैस की और कार्बोवेज का चर्चा ना हो ये तो होगा नहीं। तो कार्बोवेज का हम इस्तेमाल कहाँ करें? तो कार्बोवेज में मूलभूत जो सिम्टम्स है, जो मैंने और भी वीडियोस में पहले भी डिस्कस किए हैं और यहाँ भी बतलाना जरूरी है कि आपके एक तो अपर एब्डोमेन में गैस का ज्यादा ये होता है, मतलब पेट का ऊपर का जो भाग होता है वो आपको महसूस होता है कि ज्यादा उसमें गैस बनता है, नीचे कोई प्रॉब्लम ज्यादा फील नहीं होता है। उसके साथ साथ सीने में जलन रहना, डकार बार बार आना, डकार के साथ उबकाई, हिचकी, ये सब आना, और ये सब आने के बाद जो है आराम होता है। जैसे डकार आ गया तो डकार होने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करता है पेशेंट, या फिर थोड़ा सा उबकाई आया तो उसके बाद भी आराम महसूस करता है। जैसे इपिकाक में उल्टी होने के बाद आराम महसूस होता है, तो उसी तरह से कार्बोवेज में भी गैस के वजह से अगर प्रॉब्लम है, उबकाई आ रहा है, तो उल्टी होने के बाद जो है आराम महसूस होता है। हिचकी वगैरह भी दो चार बार आ जाए उसके बाद जब रिलैक्स होता है तो थोड़ा ठीक लगता है। तो ये सारी सिम्टम्स हैं। अपर एब्डोमेन में ही आपको जो है कार्बोवेज मेनली आपको देखने को मिलता है गैस का प्रॉब्लम। उसके साथ साथ दर्द जो होता है ऊपर के पेट में गैस की वजह से दर्द होने लगता है, सीने की जलन वगैरह तो है ही, साथ में दर्द होता है अपर एब्डोमेन में, और उसके साथ साथ वो बढ़ता है आपके छाती वगैरह में जो है और रिब्स के अंदर आपको पेन फील होने लगता है।
पीठ वगैरह में इधर उधर आपको पेन फील हो सकता है, मतलब ऊपर की तरफ ही जो पेन फील होगा वो होगा। तो वहां पे याद रखना है कि कार्बोवेज बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में आप इसका इस्तेमाल करते हैं, चार चार बूंद करके दिन भर में तीन बार, सुबह दोपहर शाम करके लेना है। एक दो खुराक में आपके सिम्टम्स रिड्यूस हो जाती हैं, सीने का जलन हो, पेट का दर्द हो, डकार वगैरह अच्छे से निकल जाता है और बहुत रिलैक्स फील करते हैं। लेकिन दस पंद्रह दिन तक ले लेने के बाद आपके सिम्टम्स ऑलमोस्ट निन्यानवे परसेंट खत्म हो जाते हैं। और उसके बाद कभी अगर हो तो वैसे ही चाइना की तरह कि एक आध खुराक कभी भी प्रॉब्लम महसूस होता है तो खा लेना है और एकदम मस्त रहना है। और एक आध खुराक जब आप होम्योपैथी को लेते हैं तो फिर उसमें ये नहीं है कि किसी तरह का लॉस हो सकता है, लंबे समय तक कैसे बार बार रिपीट करें मेडिसिन को, बार बार नहीं खाना चाहिए, ये सब कोई नियम नहीं लागू होता है। आप बिल्कुल खा सकते हैं। हफ्ते दस दिन के बाद अगर आपको फिर से अगर महसूस होता है, हर दस दिन पे अगर आपको गैस बनता है तो हर दस दिन पे आपको दो खुराक खा लेना है, कोई साइड इफेक्ट, कोई टेंशन नहीं है। और ये होगा ही नहीं। आप अगर होम्योपैथी ले रहे हैं, रेगुलर होम्योपैथिक मेडिसिन आपको ठीक कर रही है तो वो बहुत लंबे समय तक के लिए ठीक करती है। हो सकता है कि आपको दोबारा प्रॉब्लम ही ना हो। हालांकि गैस का बनना बहुत सारे हमारे डेली लाइफस्टाइल पे डिपेंड करता है, तो हम अगर अपने डेली लाइफस्टाइल को नहीं सुधारते हैं तो गैस की प्रॉब्लम फिर से आ सकती है, तो वो अलग बात है। लेकिन ध्यान रखेंगे कि अपर एब्डोमेन में किसी तरह का गैस की वजह से फूला हुआ सा महसूस होता है, जलन रहता है, दर्द रहता है, दर्द इधर उधर फैल जाता है, डकार आने से आराम होता है, उबकाई आने से आराम होता है, तो उन जगह पे कार्बोवेज एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। उसके बाद साथियों एक बहुत अच्छी मेडिसिन है एलोज सोकोट्रीना। एलोज सॉक कहें, एलोज सोकोट्रीना कहें, बहुत अच्छी मेडिसिन है। कब? जबकि बाथरूम का जो मतलब लेटरिन जाने का जो प्रेशर महसूस होता है, तो लेटरिन का प्रेशर फील होने से, लेटरिन के अर्ज को फील होने से पहले आपको पेट में बहुत गड़गड़ाहट महसूस होता है, और जब लेटरिन करने जाते हैं तो लेटरिन कम होता है, गैस बहुत ज्यादा निकलता है। तो उस कंडीशन में ध्यान रखेंगे कि एलोसॉक बहुत अच्छी मेडिसिन है। कि पखाना जाने की हाजत हुई, पेट में बहुत गड़गड़ाहट महसूस हुई, और जब पखाना करने जाते हैं तो उस दौरान जो है वायु ज्यादा निष्कासित होता है इसके बनिस्बत पखाना निकलने के। तो ध्यान रखेंगे कि वहां पे एलो सॉक बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत फायदा करती है। थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंद दिन भर में तीन बार, सुबह दोपहर शाम करके लेते हैं, और बहुत तेजी से दो चार दिन में आपकी प्रॉब्लम्स जो है लगभग लगभग खत्म हो जाती है। ऐसे पंद्रह बीस दिन अगर ज्यादा लंबा खाना पड़े तो ज्यादा से ज्यादा बीस दिन, बीस दिन में आपका प्रॉब्लम जो है लगभग समाप्त हो जाता है। तो बीस इक्कीस दिन, तीन हफ्ते तक आप रिपीट कर सकते हैं और बहुत अच्छी मेडिसिन है। उसके बाद साथियों आते हैं हमारे अगले मेडिसिन फ्यूकस वेस पर। फ्यूकस वेस या फ्यूकस वेसिकुलोसस पूरा नाम हुआ, लोग फ्यूकस वेस बोलते हैं और फ्यूकस वेस ही ज्यादातर कंपनियों के दवा पे लिख के आता है। इसका पोटेंसी अगर मैं बतलाऊं तो मदर टिंचर यानी कि क्यू पोटेंसी में आपको लेना है। पंद्रह पंद्रह बूंद दिन भर में तीन बार आप आधे कप गुनगुने पानी में मिला करके ले सकते हैं। किनके लिए उपयोगी है तो साथियों बहुत ज्यादा मतलब फूल मतलब मोटे ताजे शरीर वाले जो व्यक्ति होते हैं, एकदम स्थूलकाय शरीर है, एकदम भीम जैसा शरीर है, और उनके शरीर में जब गैस की प्रॉब्लम हो रही है तो उनके लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन और बहुत तेजी से काम करती है। जो कि इंडाइजेशन से गुजर रहे होते हैं, खाना ठीक से पचता नहीं है, शरीर बहुत मोटा हो गया है और फिजिकल वर्कआउट होता नहीं है, एक जगह पड़े रहना है, तो उस तरह के व्यक्ति के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है।
आपके इंडाइजेशन का जो प्रॉब्लम है, जो खाना प्रॉपर पच नहीं रहा है, लेटरिन में आपको खाने का अंश थोड़ा थोड़ा देखने को मिलता है, तो उस कंडीशन में जब आप फ्यूकस बेस लेना शुरू करते हैं तो आप देखते हैं कि एक तो खाना पूरा पूरा पचना शुरू हो गया है, लेटरिन सही आ रहा है और गैस बहुत तेजी से रिड्यूस हो जाता है, गैस का फॉर्मेशन ही, उदर वायु का बनना ही कम हो जाता है और बहुत तेजी से आपके सारे सिम्टम्स जो है ठीक होते हैं। उसके बाद आते हैं साथियों हमारे अगली मेडिसिन, जो कि मैं बतलाना चाहूंगा मैग्नीशिया फॉस को। साथियों मैग्नीशिया फॉस एक बहुत अच्छी मेडिसिन है दर्द के लिए भी, पेट में गैस के वजह से दर्द हो, अदर कोई रीजन हो तो दर्द में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है, बहुत अच्छा काम करता है। अब गैस के वजह से दर्द हो या किसी वजह से, लेकिन गैस में flatulence में कहाँ मैग्नीशिया फॉस को हम यूज करेंगे, तो इसके कुछ रेड लाइन सिम्टम्स मैं आपको बतला दूं। जैसे आप देखते हैं कि किसी किसी में क्या होता है कि थोड़ा सा खाने पर ही पेट को ढीला वगैरह करने लगता है। जब गैस होता है तो पेट पर कुछ भी रखना पसंद नहीं होता है, पेट में कुछ भी टच हो, कुछ भी तरह का दबाव हो तो उनको और ज्यादा प्रॉब्लम होती है। पेट में गर्म हवा का जमाव होता है, पेट में जलन महसूस होती है, लगता है कि पेट में बहुत गर्म गर्म हवा जमा हो गया है जिसकी वजह से पेट जल रहा है। तो उस कंडीशन के लिए मैग्नीशिया फॉस बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर पोटेंसी की बात करें तो सिक्स एक्स पोटेंसी में आप बायो कॉम्बिनेशन में ध्यान रखेंगे, ट्रिचुरेशन फॉर्म में, और सिक्स एक्स पोटेंसी में जब आप लेते हैं चार चार गोली करके आपको चार चार घंटे पे रिपीट करना है कंटिन्यू। तीन से चार खुराक रिपीट होते, मतलब सुबह से आप लेना शुरू करते हैं तो तो पहला मेडिसिन पहला खुराक लेते हैं तो आपको आराम तो होना शुरू हो जाता है एट ए टाइम, जलन वगैरह सब आ, समाप्त हो जाती है। लेकिन पंद्रह बीस दिन कम से कम जो है तीन हफ्ता आपको रिपीट कर लेना है इस मेडिसिन को, और आपका प्रॉब्लम पेट में जलन ये सब परमानेंटली ठीक हो जाता है। और अगर आप अपने डेली लाइफ को, डेली रूटीन को अगर आप सही रखते हैं तो फिर आपको ये किसी तरह का प्रॉब्लम जो है देखने को मिलता भी नहीं है। तो ये सब थी साथियों बड़ों के लिए। बात करते हैं बच्चों के लिए। तो बच्चों के लिए एक स्पेसिफिक मेडिसिन मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा, खास करके उन बच्चों में जिनको कि पेट फूल जाता है पूरा का पूरा गैस के वजह से और पेट में गड़गड़ाहट बहुत पता चलता है, पेट हमेशा गुर्र गुर्र करके गड़गड़ाहट इधर उधर आपको जो है क्रैकलिंग साउंड आपको पेट में सुनने को मिलता है। और गैस निकलने के बाद भी जैसे कि डकार निकलता हो या हवा छूटती हो, फाट मारने के बावजूद भी जो है उनको आराम नहीं फील होता है, पेट गैस वैसे ही फूला का फूला पेट रहता है। तो उन बच्चों के लिए खास करके थूजा एक बहुत अच्छी मेडिसिन है कि थूजा आप थर्टी पोटेंसी में यूज करते हैं और सुबह दोपहर शाम करके दिन भर में तीन बार आपको देना, और बहुत तेजी से आप देखते हैं कि उनका पूरा का पूरा गैस का सिम्टम जो है ठीक होता है, पेट पचना शुरू हो जाता है। पेट जो गैस की वजह से फूला हुआ निकला हुआ सा अंडाकार जो देखने में लग रहा था वो अब धीरे धीरे नॉर्मल होने लगा है, पेट की गड़गड़ाहट ठीक होने लगती है तीसरे चौथे दिन होते होते, और हफ्ते दस दिन में प्रॉब्लम बच्चा का जो है पूरा का पूरा ठीक हो जाता है। और बहुत ज्यादा दिन खिलाने की आवश्यकता नहीं है, सिम्टम्स एक बार समाप्त हो जाते हैं उसके बाद आप दवा को बंद कर सकते हैं, उसकी बहुत ज्यादा रिपीटेटिव मेडिसिन नहीं है। तो ये सारी जानकारी थी साथियों flatulence के बारे में जो कि मैंने आपको शेयर किया सारी जानकारी हिंदी में। आशा करते हैं कि आपको सब समझ आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको लगता है कि कोई आपके जानने पहचानने वाले हैं जो कि गैस के प्रॉब्लम से परेशान है तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर कर दें ताकि वो इसका फायदा उठा सके साथियों। और ये जो भी मेडिसिन मैंने आपको बतलाई है, इनके सिम्टम्स अगर आपको एग्जैक्टली किसी की भी मैच होती हैं तो आप बिल्कुल यूज कर सकते हैं उसका। इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, तो किसी तरह का चिंता नहीं है। फायदा तो करेगा ही करेगा, नुकसान कभी नहीं करेगा। तो ये सबसे बड़ा फायदा इसका है। और इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।